हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका edu teria पे। मैं प्रवीण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में जो है हमारा current affairs june 2020 का दूसरा अंक। पहले अंक में हम लोगों ने राष्ट्रीय घटनाक्रम को पढ़ा था। आज के अंक में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को साथ ही साथ आर्थिक, खेलकूद एवं विज्ञान से संबंधित घटनाओं को देखेंगे। इसके अलावा कुछ विविध पाठ भी आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। उम्मीद करते हैं कि current affairs का ये अंक आपको पसंद आएगा और जिस तरीके से इसको अरेंज किया गया है तथा सभी घटनाओं का इसमें क्रमबद्ध रूप से वर्णन किया गया है, परीक्षा की दृष्टि से ये आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होंगे। तो इसको अच्छे से देखिए, इसको अच्छे से पढ़िए, इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram channel Eduteria test series को ज्वाइन कर सकते हैं। Eduteria test series channel आप जैसे ही ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पे आपको होमवर्क सीरीज और हमारे जितने भी पुराने पीडीएफ है वो भी अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में भी जाकर के आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। आइए अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम की ओर चलते हैं। सबसे पहले आते हैं सूचकांक की ओर। आ, कुछ सूचकांक जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में रहे, जैसे पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020, ये येल विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया गया, जो कि प्रति दो वर्ष पे जारी किया जाता है। पर्यावरण प्रदर्शन के क्षेत्र में सबसे अग्रणी देश जो है वो डेनमार्क को घोषित किया गया, जबकि इस सूचकांक में भारत को जो है एक सौ अड़सठवां स्थान प्राप्त हुआ है। हालांकि 2018 में भारत को 177 अंक प्राप्त थे, यानी भारत का रैंक जो है वो पहले से सुधरा है। आते हैं दूसरे सूचकांक की ओर, वो है विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक। विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 ये इंस्टीट्यूट डेवलपमेंट द्वारा जारी किया गया है। इस डेवलपमेंट द्वारा जारी किए गए सूचकांक में प्रथम स्थान सिंगापुर को दिया गया है, जबकि भारत को इसमें तैंतालीसवां स्थान दिया गया है। वहीं बात करें 2019 में भी तो भारत का स्थान तैंतालीसवां ही था। तो इस तरह से याद करने में आपको परेशानी नहीं होगी। विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में पहला स्थान सिंगापुर का, जबकि भारत का स्थान 43 है। इसके अलावा सबसे चर्चित बिंदु जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रहे वो है जॉर्ज फ्लॉयड। जॉर्ज फ्लॉयड एक अफ्रीकी अमेरिकी व्यक्ति थे जिनकी मृत्यु हो गई थी अमेरिका में। वो खास करके एक सिपाही के द्वारा उनकी मौत हुई थी। ऐसे में वहाँ एक बड़े स्तर पर जो है विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ था। तो इनकी मौत पर जो है अमेरिका में राष्ट्रव्यापी विरोध देखने को मिला। जॉर्ज ह्यूस्टन के जो है जॉर्ज ह्यूस्टन से रहने वाले थे और अमेरिका में उनकी मौत के बाद एक नारा निकल करके आया था, ब्लैक लाइव मैटर, यानी जो काले लोग हैं उनके भी जीवन मैटर करते हैं। और इसको लेकर के एक विरोध जो है वो वहाँ किया गया और कहा गया कि ये हिंसा के खिलाफ एक अभियान है, यानी ब्लैक लोगों के साथ किया जा रहा है बर्बरता हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो इस प्रकार से जॉर्ज फ्लॉयड जो है वो काफ़ी चर्चित रहे और अमेरिका में ये चलाया गया आंदोलन भी काफ़ी चर्चा का विषय रहा।
नेक्स्ट आते हैं कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। ये भी काफ़ी चर्चित है और काफ़ी विवादित भी है। पीओके क्षेत्र जो भारत का क्षेत्र जो पाकिस्तान के कब्जे में है, उस क्षेत्र में झेलम नदी पर कोहाना पनबिजली परियोजना का निर्माण करने की घोषणा की गई, जो कि चीन तथा पाकिस्तान के मध्य इसको लेकर के एक समझौता हुआ है। इस परियोजना का निर्माण चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के तहत करने का प्रयास कर रहा है। ऐसे में भारत निश्चित रूप से इसका विरोध करेगा, क्योंकि यह भारतीय सीमा क्षेत्र है जो वर्तमान में पाकिस्तान के कब्जे में है। तो कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट याद रखेंगे पीओके क्षेत्र। नेक्स्ट है पंचशील अभियान। ये पंचशील अभियान भारत की जो है वो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसको हम लोग यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के नाम से जानते हैं, में निर्वाचित सीटों को सुरक्षित रखने के उद्देश्य से पंचशील सिद्धांतों का शुभारंभ किया गया है। आपको पता होगा कि यूनाइटेड नेशन के जो सुरक्षा परिषद हैं उसमें पाँच अस्थायी सदस्य हैं, जिसमें भारत को स्थान बनाने का प्रयास किया जा रहा है। ऐसे में भारत द्वारा इसके लिए जो है पंचशील सिद्धांतों से संबंधित एक अभियान चलाया जा रहा है। भारत वर्तमान में एशिया प्रशांत क्षेत्र का एकमात्र जो उम्मीदवार है जो डिजर्विंग कैंडिडेट के रूप में अपना स्थान रखता है। आइए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। हाल ही में पैंगोंग सो क्षेत्र जो है वो काफ़ी चर्चा में रहा। भारत तथा चीन के मध्य विवादित क्षेत्र हो गया है ये। हाल ही में सीमा विवाद को लेकर के पेंगोंग झील लद्दाख क्षेत्र में ये विवाद देखने को मिला। आपने पढ़ा भी होगा और देखा भी होगा न्यूज़ में कि किस प्रकार से भारत और चीन की सेना के बीच जो है एक प्रकार की झड़प जो है हो गई थी। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत, आयरलैंड, मैक्सिको, केनिया एवं नॉर्वे, याद रखेंगे, इसको फिर से रिपीट करता हूं मैं, भारत, आयरलैंड, मैक्सिको, केनिया एवं नॉर्वे को संयुक्त राष्ट्र ने सुरक्षा परिषद के दो वर्ष यानी 2020 और 21 के लिए गैर अस्थायी सदस्य के रूप में चुना है। आपको मैं बता दूं कि सुरक्षा परिषद के जो सदस्य बनते हैं उसमें पाँच अस्थायी सदस्य तथा दस अस्थायी सदस्य चुने जाते हैं। अस्थायी सदस्य कभी बदले नहीं जाते हैं, लेकिन जो दस अस्थायी सदस्य होते हैं वो दो वर्षों के लिए चुने जाते हैं, जिसमें प्रतिवर्ष पाँच-पाँच सदस्य करके चुने जाते हैं। ऐसे में किसी एक देश का नंबर काफ़ी समय बाद 10 से पंद्रह सौ वर्षों बाद आता है। इसी क्रम में भारत को जो है 2020 और 21 के लिए जो है वो स्थान मिला है। तो कौन से पांच सदस्य इस वर्ष चुने गए हैं भारत के साथ, वो भी आपको याद रखने हैं। भारत, आयरलैंड, मैक्सिको, केनिया और नॉर्वे। आते हैं नेक्स्ट बिंदु की ओर। अमेरिका ने अपने देश में कोविड नाइन्टीन के कारण आए आर्थिक संकट के बाद 31 दिसंबर 2020 तक ग्रीन कार्ड तथा गैर प्रवासी कार्य वीजा को निलंबित कर दिया है। ऐसा उसने अपने देश के नागरिकों को नौकरी देने के लिए किया है। आपको पता होगा कि वर्तमान में आर्थिक संकट से सभी देश जूझ रहे हैं। ऐसे में सभी देश अपने जो वास्तविक नागरिक हैं उनको प्राथमिकता देने का प्रयास कर रहे हैं। यही प्रयास जो है अमेरिका द्वारा भी किया जा रहा है।
हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने वाशिंगटन डीसी में स्थित मुख्यालय का नाम बदलकर मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर रख दिया है। मैरी डब्ल्यू जैक्सन जो है कौन थी? तो वो नासा की पहली अफ्रीकी मूल की जो है अमेरिकी अश्वेत महिला इंजीनियर थी, जिनके नाम पर ये नाम रखा गया है। क्योंकि आपको पता होगा कि अभी ही अश्वेतों को लेकर के अमेरिका में हाल ही में विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था। हाल ही में अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ अपने संबंधों को समाप्त कर दिया है। आपको ये भी पता होगा कि डब्ल्यू एच ओ में अमेरिका जो है वो सबसे ज़्यादा देनदार के रूप में जाना जाता था, लेकिन कोविड इशू पर डब्ल्यू एच ओ के स्पष्ट बयान नहीं होने के कारण डब्ल्यू एच ओ से जो है अपने संबंधों को समाप्त कर दिया है। अमेरिका डब्ल्यू एच ओ के निर्धारित इस धन का प्रयोग दुनिया भर के तत्कालीन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करेगा, जैसा कि अमेरिका ने घोषित किया है। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने साइबेरिया में आपातकाल लगाने की घोषणा की है। ये वीवीआई पॉइंट बन सकता है, इसे याद रखेंगे। यह निर्णय साइबेरिया के एक ऊर्जा संयंत्र भंडार केंद्र के लगभग 20,000 टन डीजल बह जाने के कारण लिया गया है। इस ईंधन का बहाव जो है वो अम्बरनाया नदी में मिलने से रोकने के लिए किया जा रहा है। चूँकि बह गया है, बहुत सारा तेल जो है वहाँ पे निकल करके जो है खदानों से नदी में बहने लगा। ऐसे में वहाँ पे एक, एक प्रकार का संकट उत्पन्न हुआ, जिसके कारण साइबेरिया में आपातकाल जो है रूसी राष्ट्रपति ने लगा दिया था। अब आते हैं अगले पॉइंट की ओर। स्विट्जरलैंड के दावोस में जनवरी 2021 में विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ का ट्विन समिट का आयोजन किया जाएगा। आपको पता होगा प्रतिवर्ष जनवरी में जो है वो विश्व आर्थिक सम्मेलन जो है आर्थिक मंच का जो है वो किया जाता है और ये प्रतिवर्ष जो है वो दावोस में ही आयोजित किया जाता है। हाल ही में भारत में भूटान के साथ पर्यावरण संरक्षण और प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन को लेकर के समझौता किया है और वहाँ के जो प्रधानमंत्री है वो है लोटे सोरिंग। आपको मैं एक और चीज़ बता दूँ कि भारत के पड़ोसी देशों में भूटान ही एकमात्र ऐसा देश है जिसके साथ भारत का किसी भी प्रकार का कोई विवाद नहीं चलता है। नेक्स्ट है, भारत ने डेनमार्क के साथ किया है पनबिजली बिजली से संबंधित समझौता और ये जो बिजली सहयोग से संबंधित समझौता किया गया है इसमें पवन ऊर्जा, दीर्घकालीन ऊर्जा, बिजली कैसे निर्माण हो, कैसे खरीदें, इसको लेकर के जो है समझौता किया गया है। और पवन ऊर्जा के क्षेत्र में डेनमार्क जो है एक चर्चित देश है। नेक्स्ट है, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद ने पहले हिंदू मंदिर बनाने के कार्य को शुरू किया है। अर्थात पहली बार पाकिस्तान ने आधिकारिक रूप से किसी हिंदू मंदिर बनाने का परमिशन दिया है, इसलिए ये चर्चा का विषय रहा। इस मंदिर का नाम श्री कृष्ण मंदिर होगा।
नेक्स्ट है 29 जून को भारत तथा भूटान के बीच एक और संयुक्त समझौता किया गया जो कि पनबिजली से संबंधित है। इस परियोजना को लेकर के हस्ताक्षर किए गए। यह परियोजना भूटान के खोलोंगछू नदी जलमार्ग पर स्थित होगी। क्षमता जो है इसकी 600 मेगावाट है। और आपको मैं बता दूं कि 2019 में भी इसी प्रकार का एक समझौता किया गया था जो मांगदेकछू जल विद्युत परियोजना के नाम से था। तो ये खोलोंगछू नदी जलमार्ग पर बनाया जा रहा है और इससे पिछला जो है वो मांगदेकछू जल विद्युत परियोजना के नाम से बनाया गया था। नेक्स्ट आते हैं कुछ नियुक्तियां जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का विषय रहीं। ब्रजेंद्र नवनीत, इन्हें जरूर याद रखिएगा। ब्रजेंद्र नवनीत जो है डब्ल्यूटीओ में भारत के राजदूत एवं अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में चुने गए हैं। इनका कार्यकाल तीन वर्षों का होगा। वोल्काना बोजाकीर, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कौन चुने गए हैं तो पचहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष चुने गए हैं। आपको पता होगा कि यूएन की जो है वो प्रतिवर्ष बैठक होती है और उसमें प्रतिवर्ष जो है महासभा के एक अध्यक्ष चुने जाते हैं। तो वोल्काना बोजाकीर जो है वो पचहत्तरवीं बैठक के लिए जो है वो संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष चुने गए हैं, जिनका संबंध किस देश से है तो तुर्की से है। ये भी प्रश्न आ जाता है कभी-कभी। लजारस चक्रे चकवेरा, ये मालावी के राष्ट्रपति चुने गए हैं, तो इनको भी याद रख सकते हैं। कुबाट बेक बोरानोवा किर्गिस्तान के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। तो लजारस चकवेरा मालावी के राष्ट्रपति, जबकि कुबाट बेक बोरानोवा किर्गिस्तान के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में आते हैं। अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में आपको पता होगा कि कोविड के इशूज़ के कारण पूरे विश्व भर में मंदी चल रही है, तो पूरी तरह से इकोनॉमी पर जितने भी निर्णय लिए जा रहे हैं वो कोविड इशू से प्रभावित होना स्वाभाविक है। सबसे पहले आते हैं 2020-21 में भारत सरकार ने मनरेगा के तहत एक लाख एक हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। आपको पता होगा मनरेगा वो स्कीम है जिसके तहत जो है सौ दिन की गारंटेड रोजगार जो है वो ग्रामीण क्षेत्र के मजदूरों को दिया जाता है। यह मनरेगा के तहत सबसे उच्च धन आवंटन है। अभी तक इतना धन मनरेगा में कभी आवंटित नहीं किया गया था। चूँकि आपको पता होगा कि अभी प्रवासी मजदूरों के साथ समस्या चल रही है, उन्हें अपने काम को छोड़ करके अपने ग्रामीण क्षेत्र में लौटना पड़ा है। ऐसे में मनरेगा के माध्यम से उनके रोजगार को बढ़ावा देने का प्रयास किया जाएगा, इसीलिए इतनी बड़ी राशि आवंटित की गई है। सरकार इस योजना के तहत मजदूरी दर जो है वो एक सौ बिरासी रुपये से बढ़ा करके दो सौ दो रुपये प्रतिदिन कर दिया है। तो यानी उनकी मजदूरी भी बढ़ाई गई है तथा उनको रोजगार देने के लिए और अधिक धन आवंटित किए गए हैं। नेक्स्ट आते हैं वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट। तो विश्व बैंक ने अभी हाल ही में वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट जारी की है। इसके अनुसार वैश्विक अर्थव्यवस्था 2020 में पाँच दशमलव बीस तक संकुचित यानी आ, कम होने की संभावना है, यानी पाँच दशमलव दो प्रतिशत पर आकर के रुक जाएगी। इस प्रकार ये देखा जा सकता है कि पूरे विश्व पर कोविड के इशूज़ के कारण आर्थिक गतिविधियों को काफ़ी चोट पहुंचने वाला है। साथ ही साथ ये रिपोर्ट भी दिया गया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था वित्त वर्ष 2020-21 में मात्र तीन दशमलव दो प्रतिशत पर ही परफॉर्म कर पाएगी, यानी पूरे विश्व में जहां मंदी का दौर देखा जाएगा, भारत में भी उसी प्रकार की मंदी देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट है, वैश्विक स्तर की एजेंसी फिच रेटिंग ने अगले वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी 9.5 रहने का अनुमान लगाया है। बहुत ज़्यादा अनुमान लगाया है फिच ने। ऐसा इसलिए किया है क्योंकि ऐसा लग रहा है कि मंदी के बाद जब सब कुछ ठीक होगा तो भारत के पास वो क्षमताएँ हैं कि वह तेज़ी से विकास कर सके। नेक्स्ट है, जून के प्रथम सप्ताह के अंत में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 501.70 अरब डॉलर पहुँच गया। ये पहला अवसर है जब भारत का विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो 500 अरब डॉलर के पार गया है। तो इसलिए आप इसे याद रख सकते हैं कि जून के प्रथम सप्ताह में जो है 500 अरब डॉलर से अधिक गया। बात करें विदेशी मुद्रा भंडार की तो विदेशी मुद्रा भंडार में भारत का स्थान पांचवा है, जबकि चीन जो है वो पहला देश है जिसके पास सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार मौजूद है। बात करते हैं आरबीआई की। आरबीआई के अनुसार कोविड 19 के कारण भारत पांचवी बार मंदी का सामना कर रही है, जिसे आर्थिक गतिविधियाँ, आय, बिक्री, रोजगार सभी प्रभावित हो रहे हैं और सभी जो है सभी में गिरावट आ रही है। बात करें आज़ादी के बाद भारत में आए ऐसे चार मंदियों की तो 1958, 1966, 1973 और 1980 में इस प्रकार की मंदी आई थी, जिस प्रकार की मंदी अभी कोविड के कारण 2020 में देखने को मिल रही है। नेक्स्ट है अंकटाड। अंकटाड द्वारा जारी निवेश रिपोर्ट के अनुसार 2019 में भारत का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्यावन बिलियन डॉलर रहा। भारत विश्व में एफडीआई का नौवां सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश है। आपको पता होगा कि विदेशी धन जो प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त होते हैं उसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के रूप में जाना जाता है और सभी देशों में इस प्रकार का निवेश देखने को मिलता है। हमें चाइना, अमेरिका जैसे देश जो हैं वो सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त करते हैं, जबकि भारत का स्थान इसमें नौवां है। आते हैं अब खेल घटनाक्रम की ओर। आर्थिक घटनाओं के बाद खेल घटनाएँ जो जून के माह में चर्चित रहीं। बीसीसीआई आपको पता होगा कि क्रिकेट से संबंधित है, तो बीसीसीआई ने रोहित शर्मा का, जबकि हॉकी फेडरेशन ने रानी रामपाल का नाम जो है वो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया है। अब देखना है कि इन्हें ये प्राप्त हो पाता है या नहीं। नेक्स्ट है एशियाई फुटबॉल महासंघ 2022 महिला एशियाई कप की मेज़बानी भारत को सौंप दी है। इस प्रकार से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि एशियाई फुटबॉल महासंघ के तहत होने वाले 2022 के महिला एशिया कप का आयोजन किस देश में किया जाएगा। ऐसा इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत पहली बार महिला एशियाई फुटबॉल कप की मेज़बानी करेगा। नेक्स्ट है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने भारतीय कप्तान I am Vijayan को भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री के लिए नामित किया है। उन्हें 2003 में अर्जुन पुरस्कार दिया गया था।
आते हैं इंग्लिश प्रीमियर लीग के रिजल्ट की ओर। इंग्लिश प्रीमियर लीग जो है वो इंग्लैंड में खेला जाने वाला एक फुटबॉल का लीग टूर्नामेंट है। जिस प्रकार से क्रिकेट का आईपीएल लीग टूर्नामेंट है, उसी प्रकार से इंग्लिश प्रीमियर लीग का आयोजन किया जाता है। 2019-20 के इस आयोजन के विजेता जो है वो लिवरपूल रहे, जो कि इंग्लैंड की ही एक फुटबॉल क्लब है, जबकि उप विजेता चेल्सी रही, ये भी इंग्लैंड की ही एक फुटबॉल क्लब है। तो आप इसको याद रखेंगे कि लिवरपूल लीवर उठा करके जो है पुल को सीधा किया गया, यानी आपने जो है इसको जीतते हुए देखा, ये आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट है, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ ने खेल मंत्रालय की मंजूरी के बाद भारतीय वेट लिफ्टर के संजीता चानू को 2018 के लिए अर्जुन पुरस्कार देने की घोषणा की। और अर्जुन पुरस्कार के लिए जो है ये घोषणा की गई है कि इनको अर्जुन पुरस्कार दिया जाएगा। नेक्स्ट है महिला फीफा विश्व कप 2023, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी चूँकि हालाँकि खेल सारी खेल दुनिया में बंद है, लेकिन कुछ घोषणाएँ अभी फ्यूचर के लिए चल रही हैं, जैसे महिला फीफा विश्व कप 2023 जो है वो ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड में संयुक्त रूप से किया जाएगा। तो पूछा जा सकता है कि महिला विश्व कप 2023 जो है वो किस देश में आयोजित होगा, तो ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड में आयोजित होगा। आते हैं नेक्स्ट जो है पुरस्कार एवं सम्मान से संबंधित। रिचर्ड डॉकिंसन पुरस्कार, ये बहुत ही फेमस है और इसे ज़रूर याद रखिएगा, ये प्रश्न बनेगा। जावेद अख्तर जो कि फिल्म जगत से संबंधित है और कवि एवं लेखक के रूप में चर्चित रहे हैं, इन्हें यह पुरस्कार विज्ञान, शिक्षा क्षेत्र एवं मनोरंजन के क्षेत्र में धर्मनिरपेक्षता के लिए दिया जाता है। और इसी क्रम में जावेद अख्तर को यह पुरस्कार दिया गया है और वो पहले भारतीय हैं जिन्हें रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्राप्त हुआ है। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, विश्व खाद्य पुरस्कार डॉक्टर रतन लाल। विश्व खाद्य पुरस्कार डॉक्टर रतन लाल भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक हैं। इन्हें खाद्य उत्पादन को बढ़ाने के उद्देश्य से मृदा की गुणवत्ता को बढ़ाने के इनके उपायों के कारण यह पुरस्कार दिया गया है। तो आप याद रखेंगे डॉक्टर रतन लाल जो भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, इन्हें विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया है जो कि खाद्यान्न में उत्पादन वृद्धि की दृष्टि से दिया गया है। इसके अलावा अगले पॉइंट में आते हैं भारतीय अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन, आपने नाम सुना होगा, ये इन्हें हाल ही में जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार उन्हें वैश्विक न्याय और सामाजिक असमानता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने हेतु दिया गया है। इससे पहले आपको जानकारी होगी कि अमर्त्य सेन भारत के चर्चित अर्थशास्त्री रहे हैं, जिन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में कल्याणकारी अर्थव्यवस्था की दृष्टि से नोबेल पुरस्कार दिया गया था और उन्नीस सौ निन्यानवे में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है भारतीय संगीतकार और ऑस्ट्रेलिया के कलाकृति संगीत संगठन के संस्थापक शोभा शेखर को medal of the order of Australia से सम्मानित किया गया है। तो भारतीय संगीतकार शोभा शेखर को जो है medal of the order of Australia से सम्मानित किया गया है और यह पुरस्कार उन्हें दिया गया है। तो ये प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। आइए अगले पॉइंट की ओर आते हैं। विश्व में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में क्या-क्या बिंदु रहे। स्पेस एक्स, स्पेस एक्स नाम की कंपनी है जो कि अंतरिक्ष के क्षेत्र में काम करती है। नासा के दो अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजकर रूसी रॉकेटों पर अपनी निर्भरता समाप्त कर ली है और स्पेस एक्स अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने वाली पहली निजी कंपनी बन गई है। आपको मैं ये भी बता दूँ कि स्पेस एक्स वह कंपनी है जिसने कुछ ही वर्षों पहले ये घोषणा की थी कि वह अंतरिक्ष में जो है टूरिज्म शुरू करेगा और अपने निजी वाहन के माध्यम से जो है वह अंतरिक्ष में लोगों को टूर करने के लिए भेजेगा। तो स्पेस एक्स जो है वो एक निजी कंपनी है जो अंतरिक्ष के क्षेत्र में कार्य करती है। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, डीआरडीओ। तो डीआरडीओ संस्था जो है आप जानते होंगे कि भारत की रक्षा से संबंधित संस्था है। इसने इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण को कीटाणु रहित करने के लिए अल्ट्रा स्वच्छ नामक एक कीटाणु शोधन इकाई को विकसित किया है। तो ये एक पॉइंट है जिसे आप ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना ने कोविड नाइन्टीन से पीड़ित रोगियों के परिवहन हेतु A R P I T नामक एक पृथक परिवहन विकसित किया है। A R P I T क्या है? तो airborne rescue pad for isolated transportation. तो आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत का पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट जिसे कोरोबॉट नाम दिया गया है, यह ठाणे के एक इंजीनियर ने विकसित किया है। यह रोबोट कोविड नाइन्टीन मरीजों का इलाज कर रहे अस्पतालों को सहायता प्रदान करेगा और इंटरनेट तकनीक का उपयोग करने वाला यह विश्व का पहला रोबोट है। तो इसलिए आप इस कोरो रोबोट को याद रखेंगे क्योंकि ये महत्वपूर्ण हो सकता है और ऊपर से यह भारत में ही विकसित किया गया है, इसलिए और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री और समुद्र वैज्ञानिक कैथी सुलिवन पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु चैलेंजर द्वीप में पहुँचने वाली पहली महिला बन गई है। आपको बता दें कि चैलेंजर गर्त जो है वो प्रशांत महासागर में स्थित है और मेरियाना ट्रेंच, जिसको मेरियाना गर्त के नाम से जाना जाता है, जो कि सबसे विश्व का गहरा बिंदु है, उसमें जाने वाली ये महिला बनी है। और बात करें अगर चैलेंजर ट्रेंच की तो इसकी गहराई 10,902 मीटर है, जो कि समुद्र तल से काफ़ी नीचे है और मेरियाना ट्रेंच के अंतर्गत आती है। तो इस प्रकार से अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री और समुद्र विज्ञानी कैथी सुलिवन जो है वो गहरे बिंदु चैलेंजर गर्त में जाने वाली जो है पहली महिला बन गई है।
हाल ही में आईआईटी बॉम्बे के शोधकर्ताओं ने स्वदेशी रिसीवर चिप विकसित किया है, जिसे ध्रुव नाम दिया गया है। इसका प्रयोग देश के संस्थानों स्थानों का सटीक पता लगाने के लिए स्मार्टफोन तथा नेविगेशन उपकरण के माध्यम से किया जा सकता है। तो इसको आप याद रख सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट बिंदु के लिए, जो कि है हमारा विविध और अन्य पार्ट, जिसमें कुछ हम लोग दिवस पर फोकस करेंगे तथा कुछ ऐसे पुस्तकें जो चर्चित रहीं जून माह में। आते हैं जून के प्रमुख दिवस की ओर। पहला है एक जून विश्व दुग्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है, वर्ल्ड डेयरी डे, तो आप इसे जरूर याद रखेंगे। पाँच जून ये तो काफ़ी प्रसिद्ध रहा है विश्व पर्यावरण दिवस, और इस बार का जो थीम था सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी, और आप लोगों ने बहुत सारे पौधे भी लगाए थे, edu teria के फेसबुक ग्रुप में आप लोगों ने पोस्ट भी किया था, तो बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग जो है पर्यावरण के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को इस तरह से निभा रहे हैं। और जिन लोगों ने अभी पौधे नहीं लगाए हैं तो उनसे मेरा आग्रह है कि निश्चित रूप से लगाएँ। नेक्स्ट है सात जून विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। इसका थीम इस बार का था फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस, तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का डेट भी आप याद रखें और थीम भी। नेक्स्ट है बारह जून बाल श्रम निषेध दिवस के निरोध दिवस के रूप में मनाया जाता है। बाल श्रम रोकने के लिए जागरूकता फैलाने की दृष्टि से बारह जून को यह दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है चौदह जून। चौदह जून जो है वो विश्व रक्तदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस बार का थीम जो था सेव ब्लड सेव लाइफ, तो ये आप बहुत ही महत्वपूर्ण है, save blood saves life. Next है बीस जून। बीस जून को मनाया जाता है विश्व शरणार्थी दिवस और इसका इस बार का थीम था एवरी एक्शन काउंट्स, तो एवरी एक्शन काउंट्स जो है वो इस बार का थीम रहा। नेक्स्ट है इक्कीस जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ये तो बहुत ही चर्चित रहता है और हर बार एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहता है। इस बार इसका थीम था स्वास्थ्य के लिए योग और घर पर रह के योग। चूँकि आपको पता है कि इस बार कोविड इशू थे, इसलिए घर पे रह करके ही योग करने का सुझाव दिया गया था। नेक्स्ट है तेईस जून। तेईस जून अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है और सबसे लास्ट लेकिन नॉट लीस्ट उनतीस जून राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है पीसी महालनोबिस के नाम पर, और इसका थीम जो है वो सतत विकास लक्ष्य तीन और पाँच ये रखा गया था। चूँकि ये सांख्यिकी दिवस है इसलिए इसके थीम में भी आंकड़ों का उपयोग किया गया है। अब बात करते हैं कुछ पुस्तकों की जो चर्चा में रहे। पुस्तकों में बात करें तो behind the mask Mohammad Abdul Mannan ने जो है इस पुस्तक को लिखा है। Lockdown legend living and other stories Shobhaa De ने लिखी है। तो ये लॉकडाउन जो संबंधित पुस्तक है ये शोभा डे की पुस्तक है और इसे आप ज़रूर याद रखें क्योंकि शोभा डे फेमस राइटर के रूप में जाने जाते हैं और इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। ए बर्निंग मेघा मजूमदार की पुस्तक है और हैश टैग मी टू करण पुरी की पुस्तक है जो फिर से चर्चा में आई है, तो इसलिए आप इसे याद रखेंगे।
और ये था आज का हमारा वीडियो, और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा current affairs का सेशन पसंद आ रहा होगा। इसको डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram channel Eduteria test series से ज़रूर जुड़ जाएं। वहाँ पे पुराने पीडीएफ भी आपको अवेलेबल होंगे। इसके अलावा होमवर्क सीरीज और हमारे जितने भी प्रोग्राम हैं वहाँ पर आपको बताए जाते हैं। और लास्ट में मैं रखने से पहले कुछ और पॉइंट्स को बता दूं कि पिछले कल जो मैंने बताया था उसमें कुछ करेक्शन है जिसे आप ज़रूर कर लीजिएगा। कुछ पॉइंट्स जो है वो गलत बोल दिए गए थे जिसे पीडीएफ में सुधार दिया गया है। यहाँ शिशु मृदा लिखा गया था जो कि शिशु मुद्रा लो योजना है, तो ये मुद्रा कर लीजिएगा। इसके अलावा जो है एक और पॉइंट था जो कि मिसप्रिंट होने के कारण गलत पढ़ा गया था। यहाँ आई फ्लोज है और वहाँ आई फॉलोज हो गया था। इसके अलावा जो है आप हमारे राष्ट्रीय घटना के क्रम में जो उस दिन मैंने एडिट नहीं किया था उसको थोड़ा सा देख लेंगे। वो है प्रमुख नियुक्तियों के बारे में कि राष्ट्रीय स्तर पर कौन-कौन सी नियुक्तियां चर्चा में रही। तो अश्वनी भाटिया एसबीआई के बैंक प्रबंधक के रूप में चुने गए हैं। पंकज त्रिपाठी बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर उन्हें चुना गया है और ये एक एक्टर के तौर पे भी काफ़ी चर्चित है। मानुषी छिल्लर जो कि हाल ही में मिस सॉरी मिस वर्ल्ड चुनी गई थी, तो उन्हें एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना गया है। तो ये तीनों ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे ज़रूर याद रखेंगे। इसके अलावा कुछ निधन भी राष्ट्रीय स्तर पर हुए थे जो चर्चा में रहे थे, जिनमें वाजिद खान जो कि एक संगीतकार हैं उनका निधन हुआ था। अनवर सागर जो कि एक गायक हैं उनका निधन। गुलजार देहलवी, आनंद मोहन जुत्थी प्रसिद्ध शायर जिन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था, इनका देहांत हो गया था। और साजिंदर गोयल एक क्रिकेटर रहे हैं जो रणजी में सबसे अधिक विकेट लेने के इनके पास रिकॉर्ड रहा है, उनका निधन हो गया था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको edu teria का ये सीरीज़ पसंद आया होगा। धन्यवाद दोस्तों edu teria से जुड़ने के लिए, और इसी तरह से आप अपने पढ़ाई को जारी रखें। मंजिल दूर नहीं है, जल्द ही सफलता मिलेगी, बस हिम्मत बना करके आगे बढ़ते रहना है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।